नमस्कार, आज हम अरिस्टोटल की पोएटिक्स के बारहवें अध्याय को पढ़ेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। The parts of tragedy which must be treated as elements of the whole have been already mentioned. Tragedy के वो भाग जो कि पूरी ट्रेजेडी के भाग कहे जा सकते हैं, पहले ही मेंशन किए जा चुके हैं, यानी पहले ही उन पर को हम डिस्कस कर चुके हैं। और वो भाग कौन से थे आपको याद होंगे। सिक्स एलिमेंट्स ऑफ ट्रेजेडी आपको पढ़ाए गए थे। कौन से हैं वो भाग? Plot, character, diction, thought, spectacle, song. तो वो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, उनके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। अब जो हम डिस्कस करने वाले हैं, we now come to the quantitative parts. अब हम मात्रा संबंधी भागों को डिस्कस करेंगे, यानी जो ट्रेजेडी है, जो नाटक है, उसका पूरा टेक्स्ट जिन भागों में बटा होता है वो क्वांटिटेटिव पार्ट्स हुए। जो पहले बताए गए थे वो क्वालिटेटिव पार्ट्स थे। Plot, character, diction, thought, spectacle, song, वो क्वालिटेटिव पार्ट्स थे। और इस चैप्टर में, इस अध्याय में वो बताएगा आपको क्वांटिटेटिव पार्ट्स, यानी एक ट्रेजेडी का पूरा टेक्स्ट जिन भागों में बटा होता है वो हुए quantitative parts. The separate parts into which tragedy is divided. तो ये क्वांटिटेटिव पार्ट्स वो भाग हैं जिनमें एक ट्रेजेडी बटी होती है और उनके नाम क्या हैं? Namely prologue, episode, exode, choric song, this last being divided into parode and stasimon. तो सबसे पहला है प्रोलोग। प्रोलोग एक प्रारंभिक संवाद होता है, एक इंट्रोडक्टरी स्पीच आप कह सकते हैं, प्रिलिमिनरी स्पीच होता है। और इसमें एक तो भूमिका बांधी जाती है, आगे जो होने वाला है उसके लिए एक भूमिका तैयार की जाती है। साथ ही कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जो पहले हो चुकी हैं, यानी रंगमंच पर आपको जो दिखाया जाने वाला है उससे पहले जो घटनाएँ हो चुकी हैं उनके बारे में भी सूचना प्रोलोग में दी जाती है। तो ये एक तरीके से प्रस्तावना कही जा सकती है, एक इंट्रोडक्टरी स्पीच आप इसको कह सकते हैं। फिर है एपिसोड। एपिसोड मुख्य कथानक होता है, जो ट्रेजेडी है उसका मुख्य कथानक एपिसोड होता है। एक्सोड, एक्सोड दो शब्दों से मिलकर बना है, एग्जिट ओड। तो एग्जिट का मतलब होता है प्रस्थान और ओड गीत होता है। तो जिस गीत को गाते हुए कोरस रंगमंच से प्रस्थान करता है उसको एक्सोड कहते हैं। कोरिक सॉन्ग, कोरस जिन गीतों को गाता है वो कोरिक सॉन्ग कहलाते हैं। This last being divided into parode and stasimon. तो ये जो लास्ट यानी कि कोरिक सॉन्ग, कोरस के गीतों को दो भागों में बांटा जाता है। दो प्रकार के होते हैं कोरस के गीत, पेरोड और स्टेसिमन।
These are common to all plays. ये जो भाग बताए गए हैं, यानी कि prologue, episode, exode, choric songs, parode, stasimon, ये जो भाग हैं वो सभी नाटकों के लिए कॉमन हैं, सामान्य हैं, यानी सभी नाटकों में, सभी यूनानी नाटकों में, यूनानी ट्रेजेडीज में ये भाग मिलते हैं। लेकिन कुछ विशेष भाग हैं जो कुछ ही ट्रेजेडीज में मिलते हैं, और वो क्या है? Peculiar to some are the songs of actors from the stage and the kamoi. कुछ विशेष नाटकों में ऐसे गीत मिलते हैं जिन्हें कि अभिनेता गाते हैं, स्टेज पर, रंगमंच पर अभिनेता गाते हैं। एंड the कमोई, कमोई एक विलाप है जिसे कि अभिनेता और कोरस दोनों मिलकर करते हैं। The prologue is that entire part of a tragedy which precedes the parode of the chorus. तो प्रोलोग मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये एक प्रारंभिक गीत है, एक, एक आप इसको इंट्रोडक्टरी स्पीच कह सकते हैं। और अरिस्टोटल कहता है कि ये एंटायर पार्ट ऑफ ट्रेजेडी जो कि पैरोड से पहले होता है, यानी कोरस जो गीत गाता है जिसका नाम पैरोड है, उससे पहले प्रोलोग होता है। प्रोलोग के तुरंत बाद कोरस का गीत होता है जिसको पैरोड बोलते हैं। The episode is that entire part of a tragedy which is between complete choric songs. तो एपिसोड, जैसा मैंने बताया था, मुख्य कथानक होता है। तो मुख्य कथानक होता है जो कि कोरिक सॉन्ग्स के बीच में होता है, यानी एक कोरिक सॉन्ग इस एपिसोड के पहले होगा और एक कोरिक सॉन्ग उसके बाद होगा। यानी जो पैरोड है वो तो एपिसोड के पहले होगा, और जो एक्सोड है यानी जिसको गाते हुए कोरस विदा लेगा रंगमंच से, वो इसके बाद होगा एपिसोड के। और इन दोनों के बीच में, पैरोड और एक्सोड के बीच में जो कथानक होता है वो उसको कहते हैं episode. The episode is that entire part of a tragedy which is between complete choric songs. The exode is that entire part of a tragedy which has no choric song after it. तो एक्सोड क्या है? वो entire part of the tragedy, tragedy का वो पूरा भाग है जिसके बाद कोई कोरिक सॉन्ग नहीं होता। Which has no choric song after it, जिसके बाद कोई कोरिक सॉन्ग नहीं होता। जिसके बाद कोई कोरिक सॉन्ग क्यों नहीं होता, जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि ये एक्सोड है, एग्जिट ओड है। इस गीत को गाते हुए कोरस रंगमंच से विदा हो जाता है। एग्जिट मीन्स प्रस्थान, ओड मीन्स गीत। इस गीत को गाते हुए कोरस रंगमंच से विदा ले लेता है, तो उसके बाद कोई कोरिक सॉन्ग कहाँ से होगा।
Of the choric part the parode is the first undivided utterance of the chorus. तो कोरस का जो भाग है, कोरस के द्वारा गाया गया जो भाग है ट्रेजेडी का, उसमें पेरोड पहला अनडिवाइडेड अटरेंस है। अटरेंस कथन अनडिवाइडेड जो बटा हुआ नहीं है, कंप्लीट है। तो कोरस का जो पहला गीत होता है उसको पेरोड बोलते हैं, और ये पेरोड अभी आपको बताया गया प्रोलॉग के तुरंत बाद होता है। सबसे पहले प्रोलॉग गाया जाता है, उसको कोई एक्टर गाता है, उसके बाद कोरस जो गीत गाता है वो पेरोड होता है, और पेरोड के बाद क्या आता है? एपिसोड, और एपिसोड जहाँ खत्म होता है फिर एक्सोड होता है। तो of the choric part the parode is the first undivided utterance of the chorus. The stasimon is a choric ode without anapest और ट्रोकेइक टेट्रामीटर्स। जो स्टेसिमन है वो कोरस, कोरिक ओड है, यानी कोरस का ऐसा गीत है जिसमें अनापीस्ट और ट्रोकेइक टेट्रामीटर्स नहीं होते। एनापीस्ट और ट्रोकेइक टेट्रामीटर्स इनके बारे में हम बाद में बात करेंगे जब हम एक वीडियो बनाएँगे सिर्फ मीटर पर, तो उसमें आपको बताएँगे कि एनापीस्ट, ट्रोकेइक टेट्रामीटर ये सब क्या चीज़ें हैं। आप अभी आप ये इतना जान लीजिए कि ये एक विशेष प्रकार के मीटर हैं। The komos is a joint lamentation of chorus and actors. यही मैंने आपको बताया था जब इसका नाम कोमोई था। कोमोई प्लूरल है यानी बहुवचन है और कोमोस उसका सिंगुलर है। तो कोमोस क्या है? जॉइंट लेमेंटेशन है कोरस और एक्टर्स का। जब कोरस और एक्टर्स मिलकर विलाप करते हैं तो उस दृश्य को कोमोस कहा जाता है। क्योंकि ये एक ट्रेजेडी है, दुखांत नाटक है, तो उसमें विलाप के दृश्य तो होंगे ही, और जब कोरस और अभिनेता दोनों मिलकर विलाप करते हैं तो उस दृश्य को कोमोस कहा जाता है। The parts of tragedy which must be treated as elements of the whole. Tragedy के वो भाग जिन्हें कि आप पूरी ट्रेजेडी के भाग कह सकते हैं, whole have been already mentioned. उन्हें, उनके बारे में वो पहले ही आपको बता चुका है पहले। और वो कौन से भाग हैं? Plot, character, diction, thought, spectacle, song. वो पूरी ही ट्रेजेडी के एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स ऑफ the whole. अगर प्लॉट है तो वो पूरे ही ड्रामा का प्लॉट है, कैरेक्टर है पूरे ही ड्रामा का कैरेक्टर है, थॉट है पूरे ड्रामा का थॉट है। तो लेकिन ये जो प्रोलॉग है पूरे ड्रामा में नहीं चलता, एक बस स्टार्टिंग में बोला जाता है, उसके बाद प्रोलॉग ख़त्म, उसको आप पूरे ड्रामा में नहीं पाएँगे। लेकिन प्लॉट है उसको आप पूरे ड्रामा में पाएँगे, इसलिए वो एलिमेंट्स ऑफ the whole कहा गया है उनको, क्योंकि वो क्वालिटेटिव पार्ट्स हैं और पूरे ही ड्रामा की क्वालिटीज बताते हैं।
तो उनके बारे में वो पहले ही मेंशन कर चुका है, आपने पढ़ा था पहले। और इस चैप्टर में the quantitative parts, the separate parts into which it is divided are here enumerated. तो इस चैप्टर में, ट्वेल्थ चैप्टर में उसने आपको क्या बताया, वो क्वांटिटेटिव पार्ट्स जिनमें कि ड्रामा का टेक्स्ट बटा होता है, पूरा नाटक, पूरी ट्रेजेडी जिन भागों में बटी होती है वो आपको इस चैप्टर में बताए गए। यहाँ पर ये बारहवां अध्याय समाप्त होता है। धन्यवाद।